नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे आज के current affairs के बारे में और आज है 1 फरवरी 2019, तो आज हम देखेंगे 1 फरवरी का current affairs. इससे पहले दोस्तों एक क्वेश्चन देख लेते हैं जो कल वाले वीडियो में हमने आपसे पूछा था, उसका आंसर क्या होगा। तो वह क्वेश्चन है दोस्तों, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को Hindi word of the year घोषित किया है? तो किसको किया है? तो दोस्तों वह शब्द है नारी शक्ति। तो इसका राइट आंसर हो गया नारी शक्ति। वीडियो के अंत में मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। अब देखते हैं आज का current affairs. इससे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप हमारे वीडियो को लाइक करें। यदि हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे नए वीडियो की सूचना वीडियो डालते ही तुरंत आपको मिल सके। तो इस वीडियो की PDF FILE का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहाँ पर जाकर आप इस वीडियो की PDF FILE भी DONLOAD कर सकते हैं। तो हमारी वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर जरूर करें। अब देखते हैं दोस्तों आज का current affairs. तो आज का पहला क्वेश्चन है, 30 जनवरी को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहाँ पर 7 राष्ट्रीय राजमार्ग तथा 300 किलोमीटर लंबे नदी मार्ग का उद्घाटन किया है? तो कहाँ पर किया है? तो वह क्या दोस्तों बिहार में। तो इसका राइट आंसर हो गया बिहार। तो बिहार के बारे में जानते हैं। तो फोटो में आप जो मैप दिखाई दे रहा है ये है बिहार का मानचित्र। तो ये बिहार में बीच में है, बिहार की राजधानी पटना। तो बिहार के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो बिहार का गठन कब हुआ? तो 22 मार्च 1912 को बिहार राज्य का गठन हुआ। उसके बाद राजधानी कहाँ है? तो राजधानी दोस्तों पटना है। मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार है। राज्यपाल कौन है बिहार के? तो लालजी टंडन है वर्तमान राज्यपाल। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शहीद दिवस कब मनाया गया है? तो, तो हाल ही में शहीद दिवस मनाया गया है 30 जनवरी को। हर वर्ष भारत में शहीद दिवस मनाया गया है। तो शहीद दिवस 30 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है? तो इसके बारे में जानते हैं दोस्तों, क्योंकि 30 जनवरी को हमारे राष्ट्रीय पिता महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी, तो इसी उपलक्ष्य में शहीद दिवस हर वर्ष मनाया जाता है। तो महात्मा गांधी का जन्म दोस्तों 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे के द्वारा 3 गोलियां मारकर महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। तो इसके बारे में हम आपको विस्तृत बताते हैं। तो नाथूराम गार्ड जो गोडसे थे उन्होंने दोस्तों 30 जनवरी को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। तो बापू की पुण्य जो पुण्यतिथि है उसको हर साल दोस्तों शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो गोडसे ने दोस्तों 30 जनवरी 1948 को बापू का सीना उस वक्त छलनी कर दिया जब वे दिल्ली के बिड़ला भवन में शाम की प्रार्थना सभा में से उठ रहे थे और गोडसे ने बापू के साथ खड़ी महिला को हटाया और अपने सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल से एक के बाद एक 3 गोलियां मारी तो उनकी हत्या कर दी। बाद में महात्मा गांधी की शव यात्रा को आज़ाद भारत की सबसे बड़ी यात्रा शव यात्रा कहा जाता है। दोस्तों कहा जाता है कि गांधी जी की अंतिम विदाई देने करीब 10 लाख लोग साथ चल रहे थे और 15 लाख लोग रास्ते में खड़े थे। दोस्तों महात्मा गांधी के अंतिम शब्द मुंह से निकला, वो निकला हे राम। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पहली स्वदेश दर्शन परियोजना का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो हाल ही में दोस्तों पहली स्वदेश दर्शन परियोजना का उद्घाटन किया गया है सिक्किम में। तो इसका राइट आंसर हो गया सिक्किम। सिक्किम के बारे में जानते हैं। सिक्किम के दोस्तों गठन कब हुआ? तो सिक्किम का गठन दोस्तों 16 मई उन्नीस सौ पचहत्तर को सिक्किम राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? तो गंगटोक है वहाँ की राजधानी। तो मुख्यमंत्री कौन है? पवन कुमार चामलिंग है वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री। राज्यपाल कौन है? गंगा प्रसाद है सिक्किम के वर्तमान राज्यपाल। दोस्तों इस योजना के बारे में जानते हैं तो केंद्रीय पर्यटन मंत्री श्री के जे अल्फोंस, जो ऊपर फोटो में आपको दिखाई दे रहे थे वो श्री के जे अल्फोंस थे, ने जीरो पॉइंट गंगटोक में और पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट सर्किट का विकास परियोजना का उद्घाटन किया है। इस योजना को दोस्तों पर्यटन मंत्रालय ने जून 2015 में अट्ठानवे पॉइंट जीरो पाँच करोड़ रुपए की लागत वाली मंजूरी दी थी। तो स्वदेश दर्शन योजना में दोस्तों योजनाबद्ध तरीके से देश के विषयगत सर्किट के विकास के लिए पर्यटन मंत्रालय की प्रमुख योजनाओं में से एक है। तो इस योजना के तहत दोस्तों सरकार आगंतुकों को बेहतर अनुभव और सुविधाएं प्रदान करने और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के उद्देश्य से देश में गुणवत्ता के बुनियादी ढांचे के विकास पर ध्यान केंद्रित कर रही है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 30 जनवरी को किसने नौसेना स्टाफ के उपाध्यक्ष के रूप में पद ग्रहण किया है? दोस्तों हाल ही में 30 जनवरी को श्री जी अशोक कुमार ने नौसेना स्टाफ के उपाध्यक्ष के रूप में पद ग्रहण किया है। तो ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं, ये है जी अशोक कुमार। तो नौसेना के उपाध्यक्ष बने हैं। तो इसके बारे में जानते हैं, नौसेना के बारे में जानते हैं। तो नौसेना की दोस्तों स्थापना कब हुई? तो नौसेना की स्थापना दोस्तों 5 सितंबर 1612 को हो गई थी। तो मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय इसका वर्तमान मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके वर्तमान चीफ कौन है? तो एडमिरल सुनील लांबा हैं इसके वर्तमान चीफ। तो ये जो उपाध्यक्ष बने हैं इनके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो वाइस एडमिरल जी अशोक कुमार ने दोस्तों बुधवार को नौसेना वाइस चीफ का पदभार संभाल लिया है। तो एक बयान में ये जानकारी दी गई है दोस्तों, अमरावती नगर के सैनिक स्कूल और पुणे के खड़कवासला स्थित राष्ट्रीय सुरक्षा अकादमी यानी एनडीए के पूर्व छात्र वाइस एडमिरल जी अशोक कुमार 1 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में भारतीय नौसेना की एग्जीक्यूटिव शाखा में शामिल हो गए थे, जिन्हें वर्तमान नौसेना का उपाध्यक्ष बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने मधुमेह रोगियों के लिए आर्टिफिशियल पेनक्रियास सिस्टम नामक एक ऐप लॉन्च की है? तो आई ऐप्स नामक एक ऐप लॉन्च की है। तो इस ऐप में क्या है दोस्तों, किसने लॉन्च की है? तो ये की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा लॉन्च की गई है। तो इसका राइट आंसर हो गया हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, हार्वर्ड विश्वविद्यालय ने ये लॉन्च की है। तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय के बारे में जानते हैं। तो ये ऊपर लोगो देख पा रहे हैं आप हार्वर्ड विश्वविद्यालय का, तो कैम्ब्रिज में स्थित है। तो इसकी स्थापना कब हुई? तो 2 मार्च अठारह सौ सड़सठ को कैम्ब्रिज में इसकी स्थापना की गई थी। अब देखते हैं दोस्तों इस ऐप के बारे में। तो वैज्ञानिकों ने दोस्तों एक कृत्रिम अग्नाशय स्मार्टफोन ऐप विकसित किया है जो मधुमेह रोगियों में रक्त शर्करा के स्तर को विनियमित करने में मदद करेगा। तो ये ऐप दोस्तों glucose monitor, insulin pump device और निर्णय लेने वाले एल्गोरिदम के साथ वायरलेस तरीके से इंटरफेस करने में सक्षम है। तो दोस्तों एक नैदानिक परीक्षण से पता चला है कि कृत्रिम अग्नाशय प्रणाली यानी आई एप्स जो ऐप है वो सुरक्षित है और एप्लीकेशन चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों में ग्लूकोज के स्तर को विनियमित करने में भी प्रभावी है और अप्रतिबंधित वातावरण में उपयोग के लिए भी उपयुक्त है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में महात्मा गांधी और विश्व शांति नामक एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था, तो वो कहाँ पर किया गया था? तो वह दोस्तों नई दिल्ली में किया गया था। तो इसका राइट आंसर हो गया नई दिल्ली। तो महात्मा गांधी और विश्व शांति नामक प्रदर्शनी है, इसके बारे में जानते हैं। तो महात्मा गांधी की प्रदर्शनी दोस्तों, ये प्रदर्शनी दोस्तों तीस तारीख को आयोजन शुरुआत की गई थी इसकी। तो ये कब तक होगी? तो ये प्रदर्शनी दोस्तों मंडी हाउस स्थित ललित कला अकेदमी के रविंद्र भवन में आर्ट गैलरी में बारह February 2019 तक प्रातः बारह बजे से शाम सात बजे तक गांधी प्रेमियों व कला प्रेमियों के लिए खुला रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नवजात मृत्यु दर को कम करने के लिए किस राज्य ने परियोजना की शुरुआत की है? तो हाल ही में दोस्तों नवजात मृत्यु दर को कम करने के लिए महाराष्ट्र राज्य ने इसकी शुरुआत की है। तो इसका राइट आंसर हो गया महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो महाराष्ट्र का गठन कब हुआ? तो एक मई उन्नीस सौ साठ को महाराष्ट्र राज्य का गठन हुआ। राजधानी है मुंबई। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस तो वर्तमान राज्यपाल हैं सी विद्यासागर राव। ये महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल हैं। तो इतनी जानकारी दोस्तों महाराष्ट्र के बारे में। मैं हर वीडियो में किसी न किसी राज्य का राज्य का गठन, राजधानी, मुख्यमंत्री और राज्यपाल बताता रहता हूं, तो आप नोटबुक में नोट कर लिया करें। इस योजना के बारे में जानते हैं दोस्तों, लगातार हो रही शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने दोस्तों शिशु मृत्यु पर अंकुश लगाने के लिए एक विशेष योजना की शुरुआत की है। तब बाल विकास मंत्री पंकजा मुंडे ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों और सरकारी अस्पतालों में पैदा होने वाले बच्चों को बेबी केयर किट वितरित किए जाएंगे। तो इस योजना में केवल दोस्तों पहले बच्चे के लिए लागू होगा। तो इसे पूरे राज्य में लगभग चार लाख महिलाओं को लाभ मिलेगा। तो प्रति किट की कीमत दोस्तों दो हजार रुपये है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दिलीप संद्रांगनी को किस बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में दोस्तों दिलीप संद्रांगनी को फेडरल बैंक के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो गया फेडरल बैंक। तो ये है दिलीप संद्रांगनी जिन्हें फेडरल बैंक के अध्यक्ष के रूप में हाल ही में नियुक्त किया गया है। तो फेडरल बैंक के बारे में जानते हैं। तो फेडरल बैंक की स्थापना दोस्तों कब हुई? तेईस अप्रैल उन्नीस सौ इकतीस को हुई। मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय अलुवा केरल में है। इसके वर्तमान एमडी और सीईओ कौन है? तो श्याम श्रीनिवासन वर्तमान एमडी और सीईओ हैं। तो इस बैंक की टैगलाइन क्या है दोस्तों? इसकी टैगलाइन है योर परफेक्ट बैंकिंग पार्टनर। दोस्तों इस बैंक के बारे में केरल स्थित निजी क्षेत्र के ऋणदाता फेडरल बैंक ने दिलीप सदरंगनी को अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया है। दोस्तों दो हज़ार तेरह के बैंक में बोर्ड में शामिल सदरांगनी की नियुक्ति को रिजर्व बैंक ने भी मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस एयरपोर्ट को दुनिया का सबसे व्यस्ततम एयरपोर्ट घोषित किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में दुबई एयरपोर्ट को दुनिया का सबसे व्यस्ततम एयरपोर्ट घोषित किया गया है। तो लगातार पाँच वर्षों से दुबई एयरपोर्ट ही पहले स्थान पर रहा है। तो इसके बारे में जानते हैं, ये दुबई का एयरपोर्ट है का फोटो आपको दिखाई दे रहे हैं। तो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट यानी डी एक्स बी ने लगातार दोस्तों पांचवें वर्ष अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक संख्या के लिए दुनिया के सबसे व्यस्त हवाई अड्डे के रूप में अपनी स्थिति को बरकरार रखा है। तो दो हज़ार अठारह के लिए दोस्तों वार्षिक ट्रैफिक गणना के साथ भारतीय यात्री हवाई अड्डे के लिए यातायात का सबसे बड़ा स्रोत बनकर उभरे हैं, जिन्होंने नवासी मिलियन से अधिक का रिकॉर्ड स्तर दर्ज किया है। दोस्तों इसने दो हज़ार चौदह में लंदन के हेथ्रो से अंतर्राष्ट्रीय यात्रा का दुनिया का सबसे व्यस्त केंद्र का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। तो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में दोस्तों नागरिक उड्डयन के लिए खोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने गंगा एक्सप्रेस वे के निर्माण को मंजूरी दे दी है? तो हाल ही में दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य ने गंगा एक्सप्रेसवे के निर्माण को मंजूरी दे दी है। तो इसका राइट आंसर हो गया उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के बारे में हम जानते हैं, तो इस गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में जानते हैं। दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य है उसका गठन कब हुआ? तो उसका गठन दोस्तों चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुआ। राजधानी कहाँ है? लखनऊ है। मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। तो राज्यपाल हैं राम नाईक। तो ये जो गंगा एक्सप्रेसवे खोला जाएगा इसके बारे में जानते हैं दोस्तों। तो इसकी खास बात यह है, इसकी लंबाई दोस्तों छह सौ किलोमीटर होगी। ये दुनिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा, दुनिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। तो इसमें दोस्तों छह रेलवे ओवरब्रिज और अट्ठारह फ्लाईओवर होंगे। तो छत्तीस हजार करोड़ रुपए का इस पर खर्चा आएगा। तो इसके बारे में दोस्तों और जानते हैं। तो उत्तर प्रदेश राज्य मंत्रिमंडल ने दोस्तों प्रयागराज को पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जोड़ने, प्रयागराज यानी आप इलाहाबाद होगा, तो इलाहाबाद को इसका नाम बदलकर प्रयागराज कर दिया गया है, को पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जोड़ने वाले चार लेन के लिए गंगा एक्सप्रेस के एक्सप्रेसवे के निर्माण को मंजूरी दे दी है, जिस पर लगभग छत्तीस हजार करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। दोस्तों मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये एक्सप्रेसवे प्रयागराज को बेहतर कनेक्टिविटी प्रदान करेगा और गंगा एक्सप्रेसवे 600 किलोमीटर लंबा होगा और इसके भविष्य में सिक्स लेन तक विस्तारित किया जा सकता है। तब मुख्यमंत्री ने दोस्तों यह भी कहा है कि इसको पूरा होने के बाद ये दुनिया का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। तो ये था दोस्तों आज का करंट अफेयर्स। अब एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़कर जा रहा हूं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। तो वह क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए, केबल स्टैंड अटल सेतु का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य में किया गया है? तो ऑप्शन है दोस्तों केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गोवा। तो इन चारों में से जो भी राइट आंसर होगा वो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे गए लाल सब्सक्राइब के बटन पर जाकर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को आपने अभी तक नहीं दबाया है तो उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे नए वीडियो की सूचना वीडियो डालते ही आपको मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।